Hello guys, welcome back to my new another video. And आज के इस वाले वीडियो में Review करने वाला हूँ DJI का Ronin SC gimbal को। एंड आपको मैं दिखाऊंगा इसका पैकेजिंग कैसा आता है, ओवरऑल जो gimbal का क्वालिटी है कैसा होता है और कैसे आप उसको असेंबल कर सकते हो, सब बताने वाला हूँ। अगर आप भी इसको परचेस करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए। इसके बारे में थोड़ा सा मैं डिटेल भी बताऊँगा, मैंने use किया पर्सनली इसको, कैसा इसको लगता है use करने में, कैसे सेटअप करना है, कैसे इसको अच्छे से balance करना है, सब बताने वाला हूँ। बस इस वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, एक अच्छा सा comment भी कर देना। बाकी बात आपको वीडियो कैसा लगा वो भी comment कर सकते हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और unboxing स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखो, मैंने यहाँ पर डब्बा को ले आया है और कुछ ऐसा इसका पैकेजिंग होता है, देख लो आप यहाँ पर। तो कुछ ऐसे यहाँ पर आपको DJI Ronin लिखा हुआ दिख जाएगा, मतलब मॉडल नेम भी साथ में आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। Then जो ये यहाँ पर थर्माकोल का एक पैकेजिंग किया गया है जो कि बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी है, नॉर्मल थर्माकोल नहीं है। Then इसका जो ग्रे पेंट है एंड अच्छा लग रहा है देखने में, लाइक एक रियल बॉक्स के जैसा। और साइड में कुछ ऐसे ऐसे डिजाइंस पैटर्न्स है और यहाँ पर आप देख लो कुछ ऐसे सूटकेस के जैसा यहाँ पर लॉक दिया गया है। तो इसको आपको ओपन कैसे करना है, बहुत सारे लोग यहाँ पर कंफ्यूज रहते हैं because first time अगर लेते हैं तो उसको ओपन करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। तो यहाँ पर देख लो कुछ नहीं करना है, सूटकेस के जैसा ही यहाँ पर करना है। यहाँ पर आपको फिंगर इंसर्ट करना है, देख लो ऐसे कुछ यहाँ पर इसको ऊपर की ओर पुश कर देना है। देख लो दोनों साइड ओपन हो जाने के बाद यहाँ बीच में थोड़ा सा गैप है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको फोर्स लगाना है दोनों हाथों से एंड ये ओपन हो जाएगा। अब मैंने ओपन कर लिया तो यहाँ पर देख लो कुछ ऐसे सूटकेस के जैसा ही ओपन हो जाता है। और यहाँ पर कुछ सारा माल मटेरियल आप देख सकते हो क्या क्या है। ओपन कर लिया हूँ, बट यहाँ पर देख लो कुछ ऐसा ही पैकिंग होता है। एंड फर्स्ट टाइम आपको सब कुछ डीअसेंबल्ड मिलेगा, मतलब इसको खुद से आपको असेंबल करना पड़ेगा because सब पार्ट्स आपको अलग अलग मिलेंगे। हैंडल यहाँ पर है, स्टैंड यहाँ पर है, Tripod मेन यहाँ पर है, gimbal का मेन यहाँ पर मोटर्स है एंड यहाँ पर एक मोबाइल के लिए होल्डर दिया गया है। एंड क्या क्या कुछ ऐसी चीज़ें मिल जाता है आपको। यहाँ पर केबल कनेक्टर केबल भी दिया गया है। तो कुछ ऐसे ऐसे चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाता है। चलिए अब इसको असेंबल कैसे करते हैं वो बताता हूँ। आपने unboxing देख लिया कि इस वाले gimbal के साथ आपको क्या क्या चीज़ें मिलता है साथ में और कैसे इसको आपको असेंबल करना है, ये चीज़ आपको जानना है। तो अब आपको मैं बताने वाला कि आप कैसे इसको असेंबल कर सकते हो, अच्छे से बताऊंगा। एंड आपको ये भी बताऊंगा कि आप कैसे कैमरा को balance कर सकते हो इस वाले gimbal में, कैसे सेटअप कर सकते हो। और आपको मैं रेडी करके दिखाऊंगा कि आप इसको कैसे शूट करने के लिए रेडी कर सकते हो और कहीं भी use कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो चलिए अब आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो फर्स्ट आपको असेंबल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट में आपको यहाँ पर इसका हैंडल जो है इसको आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है।
तो फर्स्ट में आपको देख लो यहाँ पर इसका ये हैंडल है, इसको ऐसे ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आप देख लो क्या क्या चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ने वाला है gimbal को असेंबल करने के लिए। फर्स्ट आपको यहाँ पर ये चीज़ है, तो फर्स्ट आपको हैंडल को यहाँ पर निकाल लेना है। मेन जो gimbal का पार्ट होता है जो है इसका मोटर, इसको आपको यहाँ पर निकाल लेना है। देख लो गाइस, यही मेन चीज़ होता है जिससे gimbal स्टेबल होता है। तो तीन जगह यहाँ पर थ्री एक्सेस मोटर्स लगा हुआ है, तो देख लो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और इसी का तो पैसा लगता है गाइस। तो ये हो गया। एंड थर्ड जो आपको यहाँ पर use करना है वो है आपका ये जो कि स्टैंड है, और यहाँ पर ऐसे कुछ खुल करके स्टैंड का काम करता है, देख लो। तो ये मेन चीज़ है, ये भी नीचे स्टेबल रखने के लिए, तो ये भी चीज़ आपको असेंबल करना पड़ता है। Then guys यहाँ पर एक चीज़ और होता है जो कि आपको कैमरा में लगाना पड़ता है, बट मैं ऑलरेडी उसको लगा चुका कैमरा में। अभी मैं दिखाता हूँ बस gimbal को असेंबल करके कैसे आपको करना है। तो फर्स्ट में आपको यहाँ पर लेना है इसका हैंडल। तो गाइस इसका हैंडल मैंने ले लिया है, देख लो यहाँ पर कुछ ऐसे यहाँ पर जगह बना हुआ है, गड्ढा टाइप का बना हुआ है। और यहाँ पर देख लो गाइस इसमें कुछ यहाँ पर उठा हुआ है, ठीक है, मतलब ये गड्ढा में ये इंसर्ट होगा। अब यहाँ पर देख लो यहाँ पर लिखा हुआ है सिंपली लॉक लिखा है, इधर करने से ये लॉक होता है, इधर करने से अनलॉक होता है। तो इसको अनलॉक पहले कर लेना है, इस साइड कर लेना है। Then आपको इस वाले gimbal को ऐसे असेंबल करना मैं दिखाता हूँ अभी। इसको बस आपको यहाँ पर रख लेना है ऐसे फंसा करके बिल्कुल अच्छे से, और कुछ नहीं करना, बस इसको आगे की ओर ऐसे पुश कर देना है। मैं दिखाता हूँ अभी। एंड इसको आपको ऐसे आगे की ओर बस धकेल देना, पुश कर देना है, और ये लग गया, देख लो अच्छे से बिल्कुल लग गया। अब इसको टाइट करने के लिए यहाँ पर देख लो फिर से लॉक लिखा हुआ है, तो ऐसे आपको इसको कर देना है इधर इसको, एंड टाइट कर लेना, थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइट कर लेना अच्छे से, एंड ये लॉक हो चुका है। देख लो आप इसको उठा करके कहीं भी कुछ भी कर सकते हो। अभी कुछ ऐसा gimbal आपका हो चुका है। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको इसको भी फिट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देख लो पीछे तरफ दो यहाँ पर होल्स दिया गया है, छोटा वाला हमको क्या करना है, ऐसे करके इसको लगा देना है। गाइस ये भी यहाँ पर लग चुका है, देख लो मैं इससे भी हैंडल कर सकता हूँ अब, क्योंकि ये पूरा सेटअप रेडी हो चुका है। अब आपको मैं दिखा दूँ इसको ओपन करके कि कैसे आपको इसको अच्छे से सेट करना है। अब देख लो gimbal को कुछ ऐसा आपको रखना है नीचे जैसे मैंने रख दिया है, और ऐसे ही रख करके आपको बिल्कुल स्टेबल खड़ा कर देना है स्टेबल प्लेस पर। और अभी आपको कुछ ऐसे देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको ये सब सेटअप करने का ऑप्शन मिलता है, बट मैं इस वाले वीडियो में ये सब सब कुछ नहीं कवर कर सकता हूँ because बहुत ही ज़्यादा वीडियो का लेंथ हो जाएगा। तो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा कैसे आपको gimbal को असेंबल करना है, balance करना है कैमरा के साथ। अब मैं आपको इसको अनलॉक करके दिखाता हूँ। तो सिंपली यहाँ पर देख लो आप, एक यहाँ पर बटन दिया गया है और यहाँ पर आपको इमेज भी दिख जाएगा सिग्नल। यहाँ पर आपको लॉक का ऑप्शन दिख रहा है और यहाँ पर आपको अनलॉक का ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली आपको उसको इधर पुश कर देना है, अनलॉक हो जाएगा एंड आवाज़ भी करेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको नीचे भी सेम दिखेगा, ठीक है। तो इसको भी आपको इधर कर देना है एंड ये भी अनलॉक हो जाएगा। एंड आपको एक इधर दिखेगा, दिखा रहा हूँ मैं, गाइस एक और यहाँ पर आपको दिख जाएगा, तो इसको भी आपको कर देना अनलॉक। एंड देखो ये पूरा gimbal जो है ओपन हो चुका है एंड इसे अभी मैं कहीं भी मूव कर सकता हूँ, देख लो हो जा रहा है। अभी आपको इसको अच्छे से बिल्कुल सेट करने के लिए क्या करना है, देख लो यहाँ पर मैं लॉक कर लेता हूँ पहले इसको, मैंने इसे लॉक कर लिया। अभी इसको यहाँ पर बीच पर आना है, ये लॉक हो जाएगा। अभी मैं दिखाता हूँ फिर से, इसको मैं इधर के और ले आया, देन इसको करता हूँ मैं लॉक, नीचे करना है, लॉक हो जाएगा। गाइस देख लो यहाँ पर ये लॉक हो चुका है ऐसे कुछ। एंड फिर से आपको यहाँ पर क्या करना है, एक और दिख रहा है, इसको आपको नीचे की ओर पुश कर देना है, देन ये भी लॉक हो जाएगा। देख लो तो पूरा gimbal ऐसा ही सेट होता है, देख लो यहाँ पर ऊपर से नीचे तक। एंड यहाँ पर आप अपना कैमरा प्लेस करोगे, देन आप अपना कैमरा use कर सकते हो gimbal के साथ। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैसे आपको gimbal को असेंबल करना है कैमरा के साथ और उसको बिल्कुल कैसे balance करना है। अगर आपने कुछ भी गलती किया तो आपका जो मोटर जल सकता है। तो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा एंड उसमें सब कुछ बताऊंगा कैसे आपको क्या करना है। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। किसी आपको हो रहा है तो वो भी comment कर देना ताकि मैं उसको सॉल्व करने का कोशिश करूँ। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए bye bye and take care.